नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों, इस चैनल पे आपको General Awareness से रिलेटेड सारी वीडियो मिलने वाली है, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस रखिए ताकि आपको कोई भी अपडेट मिस ना हो। फिलहाल आप लोग देख रहे हैं HAL में जो रिक्रूटमेंट निकली है डिज़ाइन ट्रेनिंग और मैनेजमेंट ट्रेनिंग का, उसका ये आपको वीडियो नंबर सैंतीसवां है। इससे पहले एक लेक्चर आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, सारी वीडियो देखनी है और आपको नोट्स भी खुद बनाना है। और देखिए पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। 20 लेक्चर तक का पीडीएफ आपको आंसर के साथ प्रोवाइड करवा दिया गया है, वहां से आप उसको डाउनलोड करके रिवाइज कर सकते हैं। एग्जाम डेट अभी देखिए कोई भी सूचना नहीं आई है कि पोस्टपोन होगा या नहीं, अगर होगी तो भी सूचित कर दिया जाएगा, अदरवाइज आप लोग तैयारी करते रहिए। 24-25 अप्रैल को एग्जाम है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 476 है कि which gas contributes most of to the green house effect. तो देखिए ग्रीन हाउस इफेक्ट होता क्या है, जिससे पृथ्वी की टेम्परेचर जो है बढ़ जाती है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जिससे पृथ्वी की टेम्परेचर बढ़ जाती है। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट कुछ हद तक सही भी है, क्योंकि अगर ग्रीन हाउस इफेक्ट ना होता तो पृथ्वी का टेम्परेचर इतना कम होता कि इस पर जीवन संभव ही ना हो पाता। लेकिन अधिक जो है ग्रीन हाउस इफेक्ट के कारण टेम्परेचर जो है बढ़ते जा रहे हैं, जिसके कारण जो है ग्लेशियर अगर पिघल जाएंगे तो फिर यहाँ पर बहुत सारा क्षेत्र जो है जलमग्न हो जाएगा। तो ये आपको अगर ग्रीन हाउस इफेक्ट अगर ज़्यादा हो जाएंगे तो यहाँ पर हानिकारक होते हैं। तो देखिए ग्रीन हाउस इफेक्ट को आप लोग अगर सुनते आ रहे होंगे तो लगता होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, लेकिन ये गलत है, क्योंकि अगर वाटर वेपर ऑप्शन में रहे तब जो है वाटर वेपर इसका करेक्ट आंसर होगा। तो वाटर वेपर इसका करेक्ट आंसर होगा, A is the correct answer for this question. Water vapour के बाद कार्बन डाइऑक्साइड का नंबर आता है जो कि ग्रीन हाउस इफेक्ट में जो है कंट्रीब्यूट करता है। तो ध्यान रखिएगा सबसे पहला नंबर पे वाटर वेपर, फिर कार्बन डाइऑक्साइड, फिर मीथेन, फिर नाइट्रस ऑक्साइड भी जो हंसाने वाली गैस है, लाफिंग गैस, वो भी आपको ग्रीन हाउस गैस ही है। तो इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर ए होगा। क्वेश्चन है कि Corbett National Park was established to protect which animal. तो ये आपको अगर देख लिए होंगे तो ये आपको बंगाल टाइगर जो इसका करेक्ट आंसर होगा, तो आंसर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। यानी कि कॉर्बेट नेशनल पार्क बनाया गया था टू प्रोटेक्ट बंगाल टाइगर। अब देखिए आपको यहाँ पर क्वेश्चन करना होगा कि कॉर्बेट नेशनल पार्क है कहाँ पर, तो ये आपको उत्तराखंड में है। और इसका देखिए पूरा नाम होता है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क और इसको 1936 में यानी कि 1936 में बनाया गया था। और प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया कब, तो 1973 में। क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रोजेक्ट टाइगर जो है कब चलाए गए, तो 1973 में टू प्रोटेक्ट टाइगर। अब देखिए जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का पुराना नाम पूछा जाए तो Hailey national park, Hailey national park इसका पुराना नाम था, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। और ये नेशनल पार्क आपको उत्तराखंड में है, ये भी पता होना चाहिए।
क्वेश्चन है कि सुब्रमण्यम भारती यानी कि सुब्रमण्यम भारती किससे रिलेटेड है? तो ये आपको पोएट है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इस तरह से देखिए इन पे ऊपर जो है इंडिया का पोस्टेज स्टैम्प भी छपा था, तो ये आपको इम्पोर्टेंट है। ये आपको पोएट हैं, ये तमिलनाडु के हैं। देखिए पोएट के अलावा भी ये जर्नलिस्ट भी हैं, स्वतंत्रता सेनानी भी हैं, सोशल रिफॉर्मर भी हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि ये सिर्फ पोएट ही नहीं बल्कि जर्नलिस्ट, सोशल रिफॉर्मर और स्वतंत्रता सेनानी भी रह चुके हैं सुब्रमण्यम भारती, जो कि तमिलनाडु से हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन है कि which freedom fighter address Mahatma Gandhi as a father of the nation for the first time, यानी कि महात्मा गांधी को फादर ऑफ द नेशन किसने बोला, यानी कि राष्ट्रपिता के रूप में सबसे पहले संबोधित किसने किया है? तो आपका करेक्ट आंसर इसका होगा बी सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने एक रेडियो, रेडियो पे यहाँ पर उद्घोषणा करते हुए उन्होंने फर्स्ट टाइम जो है father of the nation Mahatma Gandhi को बोला था। तो इस तरह से आप लोग ध्यान रख सकते हैं। क्वेश्चन है कि name the first Indian who got Nobel Prize in physics. तो देखिए अगर पूरा इंडियन की बात किया जाए, पूरा एशियन की बात किया जाए तो आपको रविंद्रनाथ टैगोर इसका करेक्ट आंसर होगा। 1913 में उनको गीतांजलि के लिए नोबेल प्राइज मिला था तो साहित्य के लिए, लेकिन फिजिक्स में अगर पूछा जाए तो first Indian who got Nobel Prize in physics was C V Raman. तो सी वी रमन, चंद्रशेखर वेंकटा रमन इसका करेक्ट आंसर होगा, who got Nobel Prize in physics in 1930। 1930 में यानी कि 1930 में उनको मिला था, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इन्होंने देखिए सी वी रमन की खोज की थी, सी वी रमन की खोज की थी। और यहाँ ध्यान रखिएगा कि twenty eight, 28 फरवरी को इन्होंने सी वी यानी कि जो रमन इफेक्ट है उनके लिए इनको नोबेल प्राइज़ मिला। और रमन इफेक्ट को इन्होंने खोजा था 28 ऑफ फरवरी को, 28 ऑफ फरवरी को। इसलिए आपको अगर थोड़ा सा भी पता होगा तो नेशनल साइंस डे मनाया जाता है 28 ऑफ फरवरी को। तो क्या किस लिए? तो इन्होंने इसकी रमन इफेक्ट को 28 ऑफ फरवरी को ही खोजा था। तो इस तरह से आप लोग ध्यान रख सकते हैं। और देखिए अमर्त्य सेन को 1998 में, 1998 में नोबेल प्राइज़ मिल चुका है। किसके लिए? तो इकोनॉमिक्स के लिए। इकोनॉमिक्स में अगर पार्टिकुलर पूछा जाए तो वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए, वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए अमर्त्य सेन को मिला है उन्नीस सौ अंठानवे का नोबेल पुरस्कार। तो यानी कि इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में मिला है और काम इन्होंने किया था वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए, तब जाके इनको मिला था Nobel Prize in economics. Question है कि all of the following are the aims of the Lok Adalat except. तो देखिए लोक अदालत को पीपल्स कोर्ट भी बोला जाता है, लोक अदालत को पीपल्स कोर्ट, तो इसको ध्यान रखिएगा कि लोक अदालत को पीपल्स कोर्ट भी बोला जाता है और इनका काम है कि secure justice to the weaker section, बिल्कुल सही है। उसके बाद mass disposal of the cases, ये भी सही है। मिनिमाइज कॉस्ट एंड डिले, ये भी सही है, लेकिन give the power to the rule in the hands of the common man, ये बिल्कुल गलत है। तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा क्योंकि ये आपको लोक अदालत का काम नहीं है। तो अब देखिए इसके बारे में और कुछ आपको मैं बताता हूँ। तो देखिए given statutory status under the legal service authority act, legal service authority act 1987 के तहत पीपल्स कोर्ट को दिया गया statutory status. First Lok Adalat was held in Gujarat in 1982, first time held in Chennai. तो देखिए first time held in Chennai in 1986। तो इस तरह से आप लोग ध्यान रख सकते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है कि Sheetal Mahajan is associated with which sports, यानी कि शीतल महाजन किस खेल से जुड़ी हुई है। तो आप देख रहे हैं ये है स्काई डाइविंग। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर स्काई डाइविंग, आंसर ए इसका सही होगा। और ए आपको शीतल महाजन है पुणे महाराष्ट्र की, पुणे महाराष्ट्र की शीतल महाजन है और इनको 2011 में, 2011 में पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है, जो कि फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। तो इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन है कि who is the author of the book a suitable boy. तो सुटेबल बॉय के पुस्तक के ऑथर कौन है, लेखक कौन है? तो ये है आपको विक्रम सेठ। तो करेक्ट आंसर होगा ए विक्रम सेठ। और देखिए अ सुटेबल बॉय पब्लिश हुआ था 1993 में, 1993 में पब्लिश हुआ और विक्रम सेठ इंडियन ऑथर हैं और एक कलकत्ता से हैं। तो इस तरह से आप लोग ध्यान रखिएगा कि विक्रम सेठ के द्वारा ही लिखा गया था अ सुटेबल बॉय। अब देखिए विक्रम सेठ को आप फोटो में देखिए और बुक का कवर पेज भी आप देख सकते हैं, a suitable boy by Vikram Seth. Question है कि the goods which people consume more when their price rises are called, यानी कि वो वस्तु को बताना है जिनका लोग अधिक उपभोग करते हैं जब उनकी कीमत जो है बढ़ जाती है, तो उस वस्तु को बोलते हैं, उस गुड्स को बोलते हैं गिफेन गुड्स। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर D, Giffen goods is the correct answer for this question. उसका देखिए वेबलेन गुड्स, उस गुड्स को बोलते हैं जिसका डिमांड बढ़ जाता है जब प्राइसेस बढ़ जाता है। जब प्राइसेस बढ़ जाता है तो उसका डिमांड भी बढ़ जाता है, क्योंकि ये लोग समझते हैं कि उनकी स्टेटस की बात है कि अगर महंगी सामान अगर यूज़ करेंगे तो उनको लोग अच्छा समझेंगे, अमीर समझेंगे, पैसे वाला समझेंगे, तो उनको वेबलेन गुड्स बोलते हैं। तो इस तरह से आप लोग ध्यान रख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर है डी गिफेन गुड्स। क्वेश्चन है कि who coined the term ecology. तो इकोलॉजी, इकोलॉजी सबसे पहले समझिए पारिस्थितिकी इसका हिंदी नाम है। तो ecology is the study of how organism interact with one another and with their physical environment, यानी कि किस तरह से एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं एंड विद their physical, यानी कि पारिस्थितिक जो फिजिकल इन्वायरमेंट के साथ, तो उसको इकोलॉजी बोलते हैं। और इसको सबसे पहले क्वाइंट किया था अर्नस्ट हेकल ने। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए, अर्नस्ट हेकल इस टर्म को क्वाइंट किया था सबसे पहले इकोलॉजी शब्द का पारिस्थितिकी तंत्र का। क्वेश्चन है कि पाब्लो पिकासो, तो इंपॉर्टेंट है पाब्लो पिकासो ये आपको किस देश से हैं और आपको किस चीज़ से रिलेटेड है? तो पाब्लो पिकासो स्पेन का पेंटर है, तो करेक्ट आंसर होगा सी, स्पेन। तो स्पेन का एक पेंटर है, स्कल्पचर है, मूर्तिकार हैं, उसके बाद प्रिंट मेकर हैं, सेरामिसिस्ट हैं एंड स्टेज डिजाइनर हैं। तो इस तरह से ग्रेटेस्ट पेंटर माना जाता है ट्वेंटियथ सेंचुरी का। तो इस तरह से आप ध्यान रख सकते हैं, इनका फोटो है। तो स्पेन का ये एक महान पेंटर रहे हैं पाब्लो पिकासो। क्वेश्चन है कि which of the following Indian chilli is considered one of the hottest in the world, यानी कि एक इंडियन मिर्ची का आपको वैरायटी बताना है जो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा तीखा समझा जाता है। तो यह है भूत झलोकिया। भूत झलोकिया इसका करेक्ट आंसर होगा आंसर ए। और ये आपको नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में बेसिकली देखने को मिलता है। तो आप लोग कितने लोग हैं जो इस मिर्च से परिचित हैं? क्या नॉर्थ ईस्ट के कैंडिडेट कोई इस वीडियो को देख रहे हैं? अगर देख रहे हैं तो हाँ बोलिए। और क्या इस मिर्च को आपने खाया है? तो देखिए, चलिए आपको मिर्च का आपको फोटो दिखाता हूँ। तो ये है भूत जलोकिया, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं। भूत जलोकिया घोस्ट पीपर के नाम से भी जाना जाता है और घोस्ट चिली के नाम से भी जाना जाता है। Ghost chilli and ghost jolokia के नाम से भी जाना जाता है। तो inter specific hybrid chilli pepper cultivated in the north east Indian state of the Arunachal Pradesh, Assam, Nagaland and Manipur, और कुछ नेपाल में भी इस वैरायटी को जो है उपजाया जाता है। क्वेश्चन है कि what was the capital of the Maharaja Ranjit Singh kingdoms, तो यानी कि महाराजा रंजीत सिंह के राज्य की राजधानी क्या थी? तो आंसर है लाहौर। तो लाहौर राज्य की राजधानी हुआ करती थी महाराजा रंजीत सिंह की। और ये आपको देख सकते हैं महान रूलर को। और देखिए इनका क्षेत्र बेसिकली यहाँ आप जो येलो कलर में मार्क है वो इनकी साम्राज्य थी। तो 1799 में Ranjit Singh move the capital to Lahore from the Gujranwala where it had been established in 1763 by his grandfather Charat Singh. Who wrote the book Glimpses of the World History? तो देखिए Glimpse of the World History को किसने लिखा? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की ये पुस्तक है, तो करेक्ट आंसर डी होगा। चलिए पुस्तक की छवि आपको दिखाता हूँ। तो ये आपको glimpses of the world history और इनको लिखा है चाचा नेहरू ने, यानी कि जवाहरलाल नेहरू।
अब देखिए the tag line do no evil is owned by, यानी कि टैग डू नो इविल किसका है, तो गूगल का है। करेक्ट आंसर यहाँ पर सी होगा। गूगल का एक टैग लाइन है डू नो इविल। अब देखिए गूगल के बारे में आपको जानकारी मिलनी चाहिए। तो देखिए गूगल का लोगो है do not evil is a phrase used in the Google's corporate code of the conduct which is also formally preceded as a motto. तो ये मोटो के रूप में भी एक काम करता है। और देखिए गूगल का फॉर्मेशन हुआ था 1998 में, उन्नीस सौ अंठानवे में बनाया गया था दो व्यक्तियों के द्वारा। कौन? तो लैरी पेज और सर्जी ब्रिन के द्वारा। लैरी पेज और सर्जी ब्रिन के द्वारा बनाया गया था। और इसके सीईओ हैं अभी सुंदर पिचाई, जो कि भारत के तमिलनाडु राज्य के हैं। और देखिए सुंदर पिचाई के बारे में आपको अगर थोड़ा सा भी जानकारी होगा तो ये आपको आईआईटी, आईआईटी खड़गपुर से इन्होंने मेटलर्जी से इन्होंने बीटेक किया है। तो इस तरह से आप जान सकते हैं कि Mechanical के एक कैंडिडेट गूगल को लीड कर रहे हैं, गूगल के सीईओ हैं। और गूगल के ही नहीं बल्कि जो गूगल के पेरेंट कंपनी है अल्फ़ाबेट इंक, उनके भी सीईओ बन चुके हैं। तो ध्यान रखिएगा कि अभी अगर पूछा जाए कि गूगल और अल्फ़ाबेट के सीईओ कौन हैं, तो सुंदर पिचाई इसका करेक्ट आंसर होगा, जो कि भारत के तमिलनाडु राज्य से हैं और इन्होंने आईआईटी खड़गपुर से Mechanical मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग से बीटेक किया है। तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आपको मैंने सब कुछ बता दिया है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो सीरीज पसंद आ रही होगी, तो जरूर लाइक कर दीजिएगा। इस वीडियो को देखिए अपने दोस्तों के साथ जितना शेयर हो सकता है करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। सो थैंक यू गाइस, इस वीडियो में इतना ही।